हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। आ, मेरा नाम है Atul Jain. Supreme Court ने अब से कुछ देर पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट दिया है, बहुत महत्वपूर्ण फैसला दिया है, जिसका राज्यों के, भारत में जो राज्य हैं, राज्यों की जो सरकारें हैं, उसके राजस्व पर काफी प्रभाव पड़ सकता है। यह मामला है औद्योगिक शराब, यानी कि औद्योगिक alcohol जो होता है उसको बनाने, बेचने, वितरण करने के अधिकार पर। तो इस मामले को लेकर केंद्र और राज्य सरकारें जो हैं वो आमने सामने थी। केंद्र सरकार कह रही थी कि भाई इस पर हमारा अधिकार होना चाहिए, इस पर हमारा दावा होना चाहिए। राज्य सरकारें ये कह रही थी कि इस पर हमारा अधिकार या फिर हमारा दावा होना चाहिए। तो आज जो है केंद्र सरकार ने इसमें राज्यों के दावे को सही ठहराया और यह माना कि इसका अधिकार राज्यों को दिया जाना चाहिए। यह पूरा मामला क्या है, इसका थोड़ा सा पृष्ठभूमि क्या है, इसके पीछे क्या तर्क थे, यह सब आपको बताऊंगा अगले पांच सात मिनट में। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि अगर आप UPSC की तैयारी कौन सी किताबों से करनी चाहिए, कौन सी किताबें अच्छी हैं, बुरी हैं, कौन सी खरीदी जाएं, अगर आप इस तरह की चीजों को लेकर चिंतित हैं तो आप जो है इसमें आप ये कर सकते हैं कि आप हमारी 18 किताबों का सेट जो है वो AJLIVE कोड लगा के चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए में खरीद सकते हैं। आप ये सेट खरीद लेंगे तो आपको कोई भी पुस्तक और खरीदने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। AJLIVE कोड लगाएंगे, चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए में आपको मिल जाएगा। सारी किताबें हैं, सब कुछ आपका यहीं से हो जाएगा। और अगर आप एनसीईआरटी को लेकर चिंतित हैं कि यार एनसीईआरटी की किताबें पढ़ते तो हैं लेकिन समझ में नहीं आता कि वो सही है गलत है, क्या क्या चीज जो है वो UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या चीज UPSC के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो AJLIVE कोड लगा के हमारे पांच कंपाइलेशन खरीद लीजिए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। ये पांचों कंपाइलेशन आपको केवल बारह सौ रुपए में मिल जाएगा और आपकी तैयारी जो है एनसीईआरटी की एकदम परफेक्ट हो जाएगी। तो जो भी आपको लेना हो AJLIVE कोड लगा के लीजिएगा और साथ के साथ ये याद रखिएगा कि भाई आप अपना एड्रेस, अपना पता जो है वो ठीक से भरें। चलिए, तो ये जो मुद्दा है ये जुड़ा हुआ है औद्योगिक शराब से। देखिए, इस बात को समझिए कि शराब जो होती है यानी कि alcohol जो होता है उसका एक प्रयोग तो मानव के उपभोग के लिए होता है कि व्यक्ति शराब पी सकता है, एक तो पीने वाली शराब होती है, लेकिन इसके अलावा ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, ऐसे बहुत सारे उद्योग हैं जिनमें शराब जो है एक कच्चे माल की तरह काम करती है, बहुत सारे उत्पादों को बनाने में alcohol डाली जाती है। तो यहां पर जिसकी हम बात कर रहे हैं वो मानव उपभोग के लिए जो शराब है वो नहीं है, वो औद्योगिक शराब है। अब इस पर, इसके वितरण पर, इसके निर्माण पर, इसकी बिक्री पर किसका नियंत्रण होना चाहिए, इसको लेकर एक थोड़ी सी कंफ्यूजन की स्थिति थी, क्योंकि राज्य सरकारों का यह कहना था कि राज्य सूची, देखिए भारत में केंद्र और राज्य के बीच में जो बंटवारा होता है वो कैसे होता है, भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची जो है वो केंद्रीय सूची भी देती है, राज्य सूची भी देती है और समवर्ती सूची भी देती है। तो सातवीं अनुसूची में जो राज्य सूची है उसमें एंट्री नंबर आठ, उसमें जो आठवीं एंट्री है, आठवें नंबर का सब्जेक्ट क्या है? मादक मदिरा। मादक मदिरा यानी कि इंटॉक्सिकेटिंग alcohol. तो ये जो है ये राज्यों के अधिकार क्षेत्र में साफ-साफ दिया गया है। ठीक है, ये बात क्लियर है, ये बात जो है राज्यों के अधिकार क्षेत्र में दिया गया है। तो राज्य ये कहते थे भाई मादक मदिरा जो है तो ये हर तरह की मदिरा है, ये मानव उपभोग वाली मदिरा भी है जिस पर राज्यों का अधिकार वैसे भी होता है, और साथ के साथ ये औद्योगिक मदिरा भी है। तो एक तर्क तो राज्यों का यह था कि भाई ये साफ-साफ हमारी एंट्री में लिखा है संविधान में, इसमें क्या डाउट है। साथ के साथ राज्यों का यह भी कहना था कि यार औद्योगिक मदिरा भी जो है इसका भी दुरुपयोग हो सकता है। भाई industrial alcohol अलग तरह की होती है, लेकिन अगर आप उसका दुरुपयोग करके उसको मानव उपभोग वाली मदिरा बना दें तो कई बार क्या होता है वो जहरीली शराब बन जाती है या फिर वो अनाधिकृत शराब बन जाती है, जिससे लोगों की मौत हो जाती है, जिससे लोग बीमार पड़ जाते हैं। तो इसमें क्या है, स्वास्थ्य और कानून, जनता का स्वास्थ्य और कानून व्यवस्था दोनों राज्य सूची में है। तो ऐसे में अगर दुरुपयोग होता है तो वो स्वास्थ्य या कानून की प्रॉब्लम बनेगी, तो ये दोनों राज्य सूची में है। तो इस लॉजिक से भी ये राज्य सूची में आना चाहिए, ये तर्क राज्य सरकारें देती थी। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। केंद्र सरकार इसमें यह कहती थी, केंद्र सरकार क्या कहती थी कि भैया केंद्रीय सूची में अगर आप देखोगे, केंद्र सरकार क्या कहती थी, केंद्र सरकार ने यही कहा कि सातवें सातवीं अनुसूची के अनुसार अगर आप केंद्रीय अनुसू-, केंद्रीय सूची में एंट्री नंबर बावन देखोगे तो बावनवीं एंट्री क्या कहती है कि संसद जो है वो कुछ ऐसे उद्योगों का नियंत्रण केंद्र को दे सकती है जो जनहित में केंद्र द्वारा संचालित होने चाहिए। यानी कि संसद जो है, संसद द्वारा जनहित में केंद्र को सौंपे उद्योग, ऐसे उद्योग जो हैं, ये जो उद्योग हैं ये निश्चित तौर पर केंद्र सरकार के अधीन आएँगे। और इसमें केंद्र सूची ये कहती थी कि भाई alcohol जो है उसको लेकर तो ऐसा कई बार कानून बना है जिसके हिसाब से ये केंद्र की सूची में आना चाहिए। तो केंद्र सरकार ये कहती थी कि भाई ये हमारी सूची में होना चाहिए, इसमें हमको किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। ये बात क्लियर है? तो भाई ये बात केंद्र सरकार कहती थी। तो उन्नीस सौ सत्तानबे में supreme court की सात जजों की बेंच ने इसकी सुनवाई की और सात जजों की बेंच ने यह कहा, उन्नीस सौ सत्तानवे में सात जजों की बेंच ने यह कहा कि यह केंद्र के अधिकार क्षेत्र में आएगा, कि यह जो पूरा मामला है औद्योगिक शराब का, यह केंद्र के अधिकार क्षेत्र में आएगा। जैसे ही यह निर्णय आया उसके तुरंत बाद से बहुत सारे जो आपके राज्य, जो आपकी राज्य सरकारें हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश की सरकार हो, चाहे वो पंजाब की सरकार हो, ऐसी कई सरकारों ने supreme court में याचिका डाली। और देखिए इसमें राजनीतिक पक्ष भी समझिए कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की ही सरकार है और केंद्र में भी बीजेपी की सर, सरकार है, लेकिन तब भी इसमें केंद्र और राज्य के बीच में विवाद था, पार्टी वाला विवाद नहीं था, जो कि आजकल भारतीय राजनीति में बड़ा रेयर हो गया है। लेकिन तब भी ये क्योंकि केंद्र और राज्य का विवाद था तो उत्तर प्रदेश ने भी इसको लेकर supreme court में याचिका डाली कि भाई ये हमारा अधिकार होना चाहिए। तो आज जो है supreme court की एक, तो उसके बाद क्या हुआ, इसकी सुनवाई शुरू हुई। 2010 में यह मामला नौ जजों की बेंच को सौंपा गया कि नौ जजों की बेंच जो है इसकी सुनवाई करेगी। और आज जो है नौ जजों की बेंच ने कहा कि यह जो है राज्य के अधिकार क्षेत्र में आएगा। यानी कि उन्नीस सौ सत्तानवे का डिसीजन जो था supreme court का, supreme court ने उसको बदल दिया। एक बड़ी बेंच ने, नौ जजों की बेंच ने पुराने निर्णय को बदल दिया और बेसिकली राज्य का जो तर्क था उसको मान लिया। राज्य का क्या तर्क था? राज्य का यह कहना था कि भाई ये जो है, चूंकि भाई supreme court ने यह कहा कि जहां पर आठवीं एंट्री है राज्य सूची में मादक मदिरा, तो इसका जितना व्यापक अर्थ निकाला जा सकता है उतना व्यापक अर्थ निकाला जाना चाहिए। इसके अर्थ में हमको कंजूसी नहीं करनी चाहिए। हमको ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि मादक मदिरा में केवल मानव उपभोग वाली मदिरा होगी और बाकी मदिरा सम्मिलित नहीं होगी। हर तरह की मदिरा को हमको इसमें शाम, हमको इसमें शामिल करना चाहिए। यह बात यहां पर इन्होंने स्पष्ट करी। तो इन्होंने कहा कोई इसका तर्क नहीं है। साथ के साथ supreme court ने इस रीजनिंग को, इस लाइन ऑफ आर्ग्यूमेंट को भी मान लिया कि भाई मादक मदिरा का अगर दुरुपयोग होगा तो एक तो स्वास्थ्य की हानि होगी और एक कानून की हानि होगी। तो ऐसे में क्या बेहतर यह नहीं है कि राज्य सरकारें जो ग्राउंड लेवल पे, मान लीजिए किसी जिला के स्तर पे, किसी जिले के स्तर पे इसका दुरुपयोग हो रहा है, उससे नकली शराब बन रही है, गलत तरह की शराब बन रही है, तो क्या यह बेहतर नहीं होगा कि राज्य सरकार उस पर नियंत्रण करे? क्योंकि राज्य सरकार जो है भाई वो कानून व्यवस्था को संभालती है, सारे एसपी हो गए, आपके सारे कलेक्टर हो गए, राज्य सरकार को रिपोर्ट करते हैं। तो क्या यह बेहतर नहीं होगा कि यह नियंत्रण, यह नियंत्रण जो है राज्य सरकार को दिया जाए और केंद्र जो है इसका नियंत्रण अपने पास क्यों रखना चाहता है? इसका कोई तर्क नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है। और supreme court ने केंद्र के दावे को खारिज कर दिया। देखिए ये तो हो गई कहने की बातें, असली चक्कर है पैसे का। मैं आपको बताता हूं उसके पीछे असली कारण क्या है। यार औद्योगिक alcohol जो है उस पर केंद्र और राज्य दोनों टैक्स लगाना चाहते हैं, क्योंकि उसका टैक्स जो है, alcohol जो है, आपने कभी सोचा है कि इतने सारे राज्यों में alcohol से इतनी वारदातें होती हैं, लेकिन कभी भी कोई सरकार, एक बिहार सरकार और गुजरात सरकार को छोड़ दीजिए, तो भारत का कोई भी राज्य शराबबंदी के निर्णय क्यों नहीं लेता? क्योंकि शराब से बहुत ज्यादा टैक्स आता है। औद्योगिक alcohol पर भी बहुत ज्यादा टैक्स आता है। राज्य जो है, भारत में राज्य अपनी कुल राजस्व का लगभग आठ प्रतिशत alcohol के टैक्स टैक्स से कमाते हैं। तो ऐसे में कोई भी, ये एक बहुत बड़ा पैसा कमाने का जरिया है जिसको ना तो केंद्र खोना चाहता था और ना राज्य खोना चाहते थे। सबको लगता था कि भाई जितना अतिरिक्त पैसा हमारे पास आएगा ये उतना बेहतर रहेगा, लेकिन अभी के लिए ये राउंड जो है ये राज्य सरकारों के पक्ष में गया है और ये अधिकार जो है राज्य सरकारों को दे दिया गया है। इस पे आगे कुछ होगा तो मैं आपको निश्चित तौर पे बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए इतना ही। जाते जाते आपको एक बार फिर बता देता हूं कि भाई एनसीईआरटी पढ़ने में कंफ्यूजन हो रहा है, कैसे पढ़ें कैसे खत्म करें, क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, छोड़ दो ये सब। पांच किताबों का सेट है एनसीईआरटी का, सरलीकृत series, history, geography, polity, economics और science and technology. AJ live code लगा लो, ग्यारह सौ निन्यानवे में जुड़ जाओ, बस ये पढ़ लो, समझ लो सारी एनसीईआरटी हो गई, सारी एनसीईआरटी का कंपाइलेशन है। और अगर जनरली UPSC के लिए कौन सी किताबें पढ़नी है ये कंफ्यूजन है, तो भैया AJLIVE कोड लगा लो, हमारा 18 किताबों का सेट खरीद लो, चार हजार दो सौ निन्यानवे का है। इसके बाद कोई भी किताब नहीं खरीदनी पड़ेगी। तो आज ही इन किताबों को खरीदिए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.